Hello students, welcome to FA online classes. आज हम hindi ग्रामर में पढ़ने जा रहे हैं विराम चिन्ह के बारे में, यानी पंक्चुएशन मार्क। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे हम जितने भी वाक्य लिखते हैं, hindi के चैप्टर्स वगैरह पढ़ते हैं, सेंटेंस हमारे वाक्य होते हैं उसके अंदर पढ़ते हैं, तो उसमें कहीं कहीं आपने देखा होगा कि कुछ साइन, कुछ तरीके के निशान चिन्ह जो होते हैं वो आते हैं। कहीं पे डंडे का डंडा आता है, कहीं क्वेश्चन मार्क आता है, कहीं छोटा सा डॉट बना हुआ आता है, कहीं दो डॉट बने हुए आते हैं। तो ये इस तरीके से आते हैं, लेकिन हम कभी इस बात पे शायद गौर नहीं कर पाते हो कि ये क्या है आखिर। कहने को ये एक छोटी सी बात है कि हमने सेंटेंस लिखा, हमने वाक्य लिखे hindi के में कुछ भी हमने राइटिंग वगैरह कुछ भी करी, सुलेख वगैरह, और हमने डॉट लगा दिया, हमने डंडा खींच दिया, हमने क्वेश्चन मार्क लगा दिया। लेकिन हमें ये भी जानना बहुत ज़रूरी है कि ये ये छोटे छोटे से जो चिन्ह है ना, ये बहुत ही महत्व रखते हैं हमारे ग्रामर में। ग्रामर हो या रीडर हो, उसमें बहुत ही महत्व रखते हैं ये हमारे काम करते समय हमारे। तो हमें आज हम इसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं, सभी इसे बहुत अच्छे से ध्यान से समझिएगा। विराम चिन्ह किसे कहते हैं? विराम चिन्ह की परिभाषा, भिन्न भिन्न प्रकार के भावों और विचारों को स्पष्ट करने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग वाक्य के बीच या अंत में किया जाता है उन्हें विराम चिन्ह कहते हैं। तो देख रहे हैं आप, जैसे कि वाक्य के बीच में या अंत में, यानी ज़रूरी नहीं कि वाक्य के लास्ट में अंत में ही किया जाए, बीच में भी कहीं कहीं किया जाता है, जहाँ पे हमें दो जगह हम किसी वाक्य को बांट देते हैं या रोक कर पढ़ते हैं। जब विराम का अर्थ जो होता है वो होता है रुकना या ठहरना, यानी कि कहीं पर हमें वाक्य में हम बोलते बोलते कहीं पर रुक गए या थोड़ा सा ठहर के फिर रुक, फिर चल दिए, फिर बोलने लगे, ठीक है। तो विराम का अर्थ क्या होता है हमारा, रुकना या ठहरना। तो आज हम इसके बारे में आगे पढ़ने जा रहे हैं, विराम चिन्ह के भेद और प्रकार के बारे में। पहला है हमारा पूर्ण विराम। पूर्ण विराम यानी कि इस तरीके से डंडा लगाया जाता है जब हम कोई वाक्य लिखते हैं, कंप्लीट करते हैं। अर्ध विराम, तो ये है अर्ध विराम का चिन्ह हमारा। अल्प विराम का चिन्ह, ये है हमारा प्रश्न चिन्ह, ये आप जानते हैं कॉमन सा। और फिर है हमारा विस्मय बोधक चिन्ह। विस्मय बोधक चिन्ह ये होता है हमारा डंडा खींच छोटा सा डॉट या फिर आश्चर्य चिन्ह, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि विराम चिन्ह क्या होता है। विराम का अर्थ होता है रुकना या ठहरना, ये और विराम चिन्ह का जो इस्तेमाल किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, वो किस तरीके से किया जाता है। और ये हमारे विराम चिन्ह के कुछ भेद हैं जो हमारे निशान के चिन्ह के साथ बताए गए हैं। तो पहला हम पूर्ण विराम के बारे में डिस्कस करने आ, करने जा रहे हैं, पूर्ण विराम के बारे में समझने जा रहे हैं। पूर्ण विराम, इसका जो हमारा चिन्ह है वो ये है, ये जो डंडा लगा है ये है हमारा पूर्ण विराम का चिन्ह। किसी वाक्य के अंत में पूर्ण विराम चिन्ह लगाने का अर्थ होता है कि वह वाक्य खत्म हो गया है। जैसे कि देखिए मैंने यहाँ पर ये वाक्य खत्म हो गया तो मैंने यहाँ पे एक डंडा लगा दिया, ठीक है। यानी जहाँ एक बात पूरी हो जाए या वाक्य समाप्त हो जाए वहाँ पूर्ण विराम यानी कि ये चिन्ह लगाया जाता है।
ठीक है, आगे समझ में ये देखकर आप समझ ही गए होंगे कि आप कहाँ कहाँ hindi में लेख वगैरह करते टाइम लगाते हैं। ठीक है, लेकिन अब इसका आप अर्थ भी समझ गए हैं कि ये लगाने का अर्थ क्या होता है। जब किसी वाक्य को हम खत्म कर देते हैं, पूरा कर देते हैं, तो हम वहाँ पर ये विरा, पूर्ण विराम का चिन्ह लगाते हैं। ठीक है, इसका नाम भी आज आपको पता चल गया होगा कि ये क्या है, इसका नाम पूर्ण विराम है। और ये कहाँ लगाया जाता है, जब हमारे वाक्य कंप्लीट हो जाता है, खत्म हो जाता है, समाप्त हो जाता है, तब हम वहां पर ये पूर्ण विराम का चिन्ह लगाते हैं। आइए उदाहरण देखते हैं इसके। उदाहरण है पढ़ रहा हूँ, तो यहाँ पे वाक्य खत्म हो गया, पढ़ रहा हूँ, इसके आगे कुछ नहीं बताना हमें, पढ़ रहा हूँ तो ये लगा दिया हमने चिन्ह। तुम जा रहे हो, यहाँ पे चिन्ह लगा दिया। राम school से आ रहा है, यहाँ पे चिन्ह लगा दिया। तो क्या है इसका मतलब कि यहाँ पर ये वाक्य खत्म हो रहा है, समाप्त हो रहा है, इसके आगे कोई वाक्य नहीं है कि पढ़ रहा हूँ, क्या पढ़ रहा हूँ, कैसे पढ़ रहा हूँ, या इस पढ़ने के बाद क्या करूँगा, कुछ भी नहीं है, बस क्या है पढ़ रहा हूँ, वाक्य हमारा खत्म हो गया। तो हमने ये चिन्ह लगा दिया। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि ये जो चिन्ह है ये क्यों लगाया जाता है, कब लगाया जाता है और इसका नाम क्या है, पूर्ण विराम इसका नाम है। और इसका अर्थ है कि जब वाक्य कोई समाप्त हो जाए, खत्म हो जाए, अपनी बात पूरी हो जाने के बाद ये चिन्ह लगाया जाता है, जिसे पूर्ण विराम कहते हैं। ठीक है, अब है हमारा अर्धविराम। अर्धविराम ये देखिए, ये आपने देखा होगा, ये निशान, ये जो साइन है, ये एक दो, एक डॉट और नीचे एक कोमा उसके नीचे, ये भी आपने ज़्यादातर देखा होगा कि हम कहीं पर भी कोई सुलेख पढ़ रहे हों, को लिख रहे हों या कुछ कहानी वगैरह या पोएम वगैरह कुछ पढ़ रहे हों, रीडिंग कर रहे हों, ये तो उसमें आपने ज़्यादातर देखा होगा ये बना हुआ आता है, लेकिन हमें ये नहीं पता था अब तक कि ये क्या होता है। ठीक है, अब आपको ये भी जानने को मिलेगा ये क्या होता है, ये क्यों लगता है, कब लगाया जाता है और इसका नाम क्या है, अर्ध विराम। जब किसी वाक्य को कहते हुए बीच में हल्का सा विराम लेना हो, विराम का मतलब क्या होता है, रुकना या ठहरना, लेकिन हम यहाँ पे करेंगे ठहरना हो, विराम लेना हो यानी कि ठहरना हो, पर वाक्य को खत्म ना किया जाए, तो वहां पर अर्ध विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। यानी जहां अल्प विराम से कुछ अधिक ठहरते हैं तथा पूर्ण विराम से कम ठहरते हैं, वहां अर्ध विराम का चिन्ह लगाया जाता है। तो समझ आ गया आपको कि इसका चिन्ह कब, ये चिन्ह कब लगाया जाता है, जब हम कोई भी बात कह रहे हैं, कोई भी वाक्य हमने बोला, ठीक है, और बोलते समय हमें वहाँ बीच में कहीं पर हल्का सा रुकना पड़े, ठहरना पड़े, और फिर उसके बाद हम वाक्य ख़त्म नहीं कर रहे, सिर्फ हम थोड़ा सा ठहरे हैं और ठहर के हम आगे बढ़ गए हैं उसी वाक्य में, बोलना शुरू कर दिया फिर हमने, तो वहाँ पर ये अर्धविराम का चिन्ह लगाया जाता है। आइए उदाहरण देखते हैं इसके। इसके उदाहरण है, यह घड़ी ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगी, वह बहुत सस्ती है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर हमने क्या करा, ये घड़ी ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगी, क्यों? क्योंकि ये बहुत सस्ती है। तो हमने यहाँ पे, हमने, हमें वाक्य अगर पूरा, हमारा ये वाक्य पूरा ही नहीं हो रहा है यहाँ पर, तो इसलिए हमने अर्धविराम लगाया, क्योंकि हम यहाँ थोड़ा ठहरे पहले, ये घड़ी ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगी, पहले हम थोड़ा ठहरे फिर हम आगे बढ़े कि वे, क्योंकि वे बहुत सस्ती है इसलिए ये ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगी। ठीक है, राम तो अच्छा लड़का है किंतु उसकी संगत कुछ ठीक नहीं है। अब देखिए यहाँ पे पूरा जो सेंटेंस, पूरा वाक्य जो कंप्लीट हो रहा है, समाप्त हो रहा है, वो यहाँ से लेके यहाँ तक हो रहा है कि राम तो अच्छा लड़का है पर वो उस, उसकी संगत कुछ ठीक नहीं है। ठीक है, वाक्य यहाँ कंप्लीट हो रहा है लेकिन हम यहाँ पे बीच में कहाँ पे ठहर रहे हैं, यहाँ पे कि राम तो अच्छा लड़का है। ठीक है, तो यहाँ पे ठहर रहे हैं तो यहाँ पे हम कौन सा लगाएंगे चिन्ह, अर्धविराम, ये वाला चिन्ह लगाएंगे। राम तो अच्छा लड़का है किंतु उसकी संगत कुछ ठीक नहीं है। फिर यहाँ पे हमारा वाक्य पूरा हो रहा है तो हम यहाँ पे पूर्ण विराम लगाएंगे। ठीक है, अब हमारा कल रविवार है, छुट्टी का दिन है, आराम मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे दो बार ठहरे हैं हम, कल रविवार है, छुट्टी का दिन है, आराम मिलेगा, यानी कि पूरा सेंटेंस यहाँ पूरा नहीं हुआ, कल रविवार है तो ये सेंटेंस कुछ पूरा नहीं हुआ, लेकिन हमारा सेंटेंस क्या है, हमारा वाक्य क्या है, कल रविवार है, छुट्टी का दिन है, आराम मिलेगा। तो हम दो जगह रुके हैं, जब दो जगह रुके हैं तो हम दोनों जगह ठहरने पर हमने क्या करा है, अर्धविराम का चिन्ह लगाया है। लेकिन जब सेंटेंस हमारा वाक्य कंप्लीट हुआ है तो हमने क्या लगाया है, हमने पूर्ण विराम का चिन्ह लगाया है। ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आ गया कि किस अर्ध विराम का चिन्ह कहाँ लगाया जाता है। आपने ज़्यादातर देखकर पहचान गए होंगे कि ये हमने ज़्यादातर देखा है पढ़ते टाइम, लिखते टाइम कि ये लगाया जाता है, पर अब तक ये नहीं पता होगा आपको कि ये क्यों लगाया जाता है, इसका नाम क्या है, इसका अर्थ क्या है। पर आज आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि हमारा ये जो पूर्ण विराम, अर्ध विराम का चिन्ह है ये हमारा क्यों लगाया जाता है और कब लगाया जाता है। ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया आपको। अब है हमारा अल्प विराम चिन्ह। तो अल्प विराम का चिन्ह, ये अल्प विराम चिन्ह होता है जो हमारा छोटा सा इस तरीके से हम लगा देते हैं। ये भी आपने देखा होगा कि ज़्यादातर आप जब सुलेख वगैरह या पोएम या कुछ भी आप hindi में लिख रहे होते हैं ना, तो ज़्यादातर आपने देखा होगा कि आप इसका प्रयोग करते हैं ज़्यादातर। ठीक है, देखकर आपको समझ आ गया, लेकिन अब तक आपको ये नहीं पता होगा कि इसका अर्थ क्या है या इसका नाम क्या है। तो इसका नाम है अल्प विराम चिन्ह। जब किसी वाक्य को प्रभावी रूप से कहने के लिए वाक्य में अर्ध विराम यानी कि ये वाले चिन्ह से ज़्यादा परंतु विराम परंतु विराम से कम विराम लेना हो तो वहाँ अल्प विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जहाँ थोड़ी सी देर रुकना पड़े वहाँ अल्प विराम का चिन्ह प्रयोग करते हैं। जहाँ थोड़ी सी देर रुकना पड़े, ठीक है, वहाँ पे कौन सा चिन्ह प्रयोग करते हैं हम, अल्प विराम का चिन्ह। तो आइए हम उदाहरण देखते हैं इसके। तो ये हमारा अल्प विराम था, यानी कि हम पहले यहाँ पे थोड़ा रुके, रुकने के बाद हमने यहाँ पर पूर्ण विराम लगा के वाक्य को ख़त्म करा। वाक्य ख़त्म यहाँ पर हुआ, लेकिन हम यहाँ पर रुक कर चले हैं, रुके हैं पहला थो, पहले थोड़ी देर तक, यानी कि किसी का नाम पुकार कर हम रुक गए वहाँ पे, सुनील रुक गए, फिर उसके बाद हम चले हैं, तो ये हमारा क्या कहलाता है, अल्प विराम। ठीक है, ये अल्प विराम और पूर्ण विराम दोनों का इस्तेमाल किया गया है। ठीक है, यहाँ तक समझ आ गया आपको। अब है हमारा प्रश्न चिन्ह।
तो तीसरा है हमारा चौथा प्रश्न चिन्ह। तो ये आप सब जानते ही हैं कि जब हम प्रश्न प्रश्न का मतलब होता है क्वेश्चन, कोई सवाल करना है किसी से, और उसका चिन्ह क्या होता है, ये होता है जो ज़्यादातर आपने जानते ही हैं कि आपने इस्तेमाल किया ही होगा, प्रयोग में लिया ही होगा इसे। तो प्रश्न चिन्ह का प्रयोग प्रश्नवाचक वाक्यों के अंत में किया जाता है, अर्थात जिस वाक्य में किसी प्रश्न यानी कि सवाल के पूछे जाने के भाव की अनुमिति अनुभूति हो, वहाँ वाक्य के अंत में प्रश्न चिन्ह लगाया का प्रयोग होता है। यानी जहाँ बातचीत के दौरान जब किसी से कोई बात पूछी जाती है अथवा कोई प्रश्न पूछा जाता है, तब वाक्य के अंत में प्रश्न सूचक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो आप समझ गए ये ये तो बहुत ही इजी है, जो क्योंकि आप लोगों ने ज़्यादातर इसे प्रयोग किया ही होगा कि जब हम किसी से कोई क्वेश्चन करते हैं, जैसे कि एग्ज़ाम में आपके लिए क्वेश्चन आते हैं, आपने देखा होगा लास्ट में ये साइन, ये चिन्ह बना हुआ होता है, यानी कि हम कोई बातचीत कर रहे हैं किसी से कुछ भी, वहाँ पर हम जो छोटा सा ही चिन्ह लगाते हैं तो वो एक सवाल पूछने पर लगाया जाता है। जैसे कि उदाहरण देख के आप समझ जाएंगे इसे। उदाहरण है हमारा, ताजमहल किसने बनवाया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ है, ये सवाल किया गया है यहाँ पर, ठीक है, एक प्रश्न किया गया है, ताजमहल किसने बनवाया, तो हमने यहाँ पे प्रश्न चिन्ह लगा दिया, यानी इससे ये पता चल रहा है कि ये एक सवाल है, यहाँ पे सवाल पूछा जा रहा है। तुम कहाँ जा रहे हो, यहाँ पे भी सवाल पूछा जा रहा है किसी से कि तुम कहाँ जा रहे हो, तो यहाँ पर भी हमारा ये प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है। ये तो तुम्हारी, ये तो तुम्हारा घर नहीं है, तो ये भी एक सवाल है कि ये तो तुम्हारा घर नहीं है, ये तो तुम्हारी बुक नहीं है, या क्या तुम खाना खा रहे हो, क्या तुमने खाना खाया, क्या तुम वहाँ घूमने जाओगे। इस तरीके से क्या होता है, ये सवाल होते हैं, ठीक है। इन सवालों के लिए प्रश्न चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि आपके सामने है, ठीक है। यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि अभी हमने कौन कौन से चिन्ह पढ़े हैं। अब हम चलते हैं आगे। अब हमारा विस्मयबोधक चिन्ह, विस्मयबोधक चिन्ह कहते हैं इसे। ये भी आपने देखा होगा ज़्यादातर आपने छोटे छोटे से आपने जो वो होते हैं चुटकुले होते हैं, उसमें भी आपने ज़्यादातर देखा होगा ये बहुत लगा हुआ आता है ये वाला चिन्ह है। उसके अलावा भी हमारी पोएम में कहानियाँ होती हैं, हमारी hindi की बुक्स होती हैं, <clears throat> इन सब में आपने ज़्यादातर इन चीज़ इनका देखा होगा। तो ये विस्मयबोधक चिन्ह या आश्चर्य चिन्ह, इन दोनों में ही ये लगता है, ठीक है। विस्मयबोधक चिन्ह का प्रयोग हर्ष, विवाद, विस्मय, घृणा, आश्चर्य, करुणा, भय इत्यादि का बोध कराने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। उदाहरण देखिए इसके, वाह क्या आलीशान घर है, ठीक है। तो क्या है यहाँ पे, सबसे पहले कहा वाह, यानी कि ये एक हो गया आश्चर्य से हम बोलना, आश्चर्य के वाह क्या खूबसूरत घर है, या वाह क्या खूबसूरत जगह है, इस तरीके से हम बोलते हैं ना एकदम से, तो वो जो हम बोलते हैं ना वाह इस तरीके से, या वाओ इस तरीके से, तो वहाँ पर ये हमारा विस्मय बोधक चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, ठीक है। वाह, क्या आलीशान घर है, रे तुम यहाँ, ये भी आपने देखा होगा, ज़्यादातर हम बोल जाते हैं इस तरीके से, अरे तुम यहाँ, इस तरीके से। तो ये जो इस तरीके से बोलते हैं ना, आश्चर्य से होकर एकदम से हैरानी से, वहाँ पर इसका विस्मय बोधक या आश्चर्य चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ओहो, ये तो उसके साथ बुरा हुआ, ये भी अक्सर हम ज़्यादातर इस्तेमाल कर लेते हैं इसको भी। ओह ऐसा है क्या, ओह हो, हम क्या वहाँ पर जाएंगे, इस तरीके से होता है ना, तो ये इस्तेमाल किया जाता है यहाँ पर विस्मय बोधक चिन्ह। हे भगवान, ये भी आपने देखा होगा, ज़्यादातर नॉर्मली सब बोल देते हैं, हे भगवान ये क्या हो गया, हे भगवान ये कैसे हो गया, ठीक है, हे ईश्वर, इस तरीके से। तो हम आपने देखा होगा जैसे बोलते हैं ना हे भगवान, आश्चर्य से बोल रहे हैं हम किसी चीज़ को, तो वहाँ पर ये हमारा विस्मय बोधक चिन्ह लगाया जाता है। छी कितनी गंदगी है यहाँ, छी कितना गंदा घर है यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या है, ये भी हम आश्चर्य से बोल रहे हैं, छी ये चीज़ ऐसी है, तो वहाँ पर ये हमारा विस्मय बोधक चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है, प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ तक आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि हमारा सबसे पहले हमारा हमने क्या पढ़ा वचन के बारे में, कि वचन क्या होते हैं, वचन कितने प्रकार के होते हैं, सॉरी सबसे पहले हमने पढ़ा विराम चिन्ह क्या होता है, विराम चिन्ह कितने प्रकार के होते हैं, विराम का अर्थ क्या होता है। सबसे मेन बात हमारी विराम का अर्थ क्या होता है, विराम का अर्थ होता है रुकना, ठहरना, ठीक है। क्योंकि हमारा जो जितने भी हमारे चिन्ह दे रखे हैं ना, विस्मय बोधक चिन्ह है, प्रश्न चिन्ह है, और हमारे अर्ध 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 विराम अर्ध विराम चिन्ह है, हमारा अल्प विराम चिन्ह है, पूर्ण विराम चिन्ह है, ये सारे जो चिन्ह है ना हमारे, वो हमारा दिया ही इसलिए गया है कि हम कोई वाक्य में रुकते हैं, ठहरते हैं, फिर बोलते हैं, ठीक है। तो हमारे इसलिए विराम का अर्थ क्या बताया गया है, रुकना या ठहरना, ठीक है। तो अब इसे आपको अच्छे से समझ आ गया होगा ये।